गृह मंत्री अमित शाह ने कल दिल्ली में वेस्टर्न यूपी के जाट नेताओं को संबोधित किया और कहा कि जयंत चौधरी गलत घर में है, भविष्य में देखा जाएगा क्या होगा। यानी कि सीधा सीधा न्योता एक तरह से जयंत चौधरी को गृह मंत्री अमित शाह ने दिया है। हमारे साथ त्रिलोक त्यागी जी हैं जो RLD के राष्ट्रीय महासचिव हैं, उनसे बातचीत करते हैं। त्यागी जी, जयंत जी को सीधा न्योता कल गृह मंत्री अमित शाह की तरफ से आया है।
देखिए, अमित शाह का न्योता देने का कोई मतलब नहीं है। जब भारतीय जनता पार्टी पहला चरण वेस्टर्न यूपी से शुरू हो रहा है, यहाँ चुनाव हारने जा रही है। जब उनको ग्राउंड रिपोर्ट आई कि हम लोग बिल्कुल चुनाव हार रहे हैं, तब उन्होंने जाट के नाम पर अपने कार्यकर्ताओं को इकट्ठा किया। वो जाट नहीं थे, वो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता थे और उनके बीच में संजीव बालियान बैठा रखा था, उनके समर्थक बैठा रखे थे। तो, तो भारतीय जनता पार्टी के लिए कहेंगे, जो किसान है वो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ है। एक साल धरना चला, साढ़े सात सौ किसान मारे। क्या अमित शाह को और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को, प्रवेश वर्मा को ये याद नहीं आया? प्रवेश वर्मा तो दिल्ली के रहने वाले हैं, उनके फादर तो चीफ मिनिस्टर रहे दिल्ली के, किसान नेता थे। वो किसानों से मिलने भी गए थे क्या? क्या पानी भी भिजवाया उनको? हाँ, एक चीज़ उनको परोसी गई, किसानों को कहा गया तुम आतंकवादी हो।
हम्म,
जो यूपी बॉर्डर पर जाट लोग बैठे उन्हें आतंकवादी बताया गया।
हम्म,
जो पंजाब के सिख लोग थे उन्हें खालिस्तानी और तालिबानी बताया गया। मुसलमान आए तो उन्हें तालिबानी बताया गया। ये किसानों को दिया इन्होंने। तो इन्होंने जो किसानों को परोसा है उसकी फसल अब चुनाव में कटेगी।
पर त्यागी जी, कल गृह मंत्री अमित शाह ये भी कह रहे थे कि जाट आरक्षण का मुद्दा हो, गन्ना किसान का मुद्दा हो, सारे ये मुद्दे जो है उनके दिल में है, यानी कि दिल में है तो सीधा जाट जो है उनके दिल में बसते हैं और भविष्य में सब कुछ होगा।
देखिए, ये इनकी एक जबानी जंग है जो जब जुबान से चल कर रहे हैं। अगर किसानों का मुद्दा होता, गन्ने का मुद्दा होता तो चार हज़ार करोड़ क्यों बकाया? अमित शाह जी से मैं पूछना चाहता हूँ कि पाँच साल में किसानों को गन्ने के बकाया पर एक रुपये ब्याज नहीं मिला। गन्ना गन्ना अधिनियम अधिनियम है कि चौदह दिन के बाद जो पेमेंट होगा उस पर पंद्रह परसेंट ब्याज दिया जाएगा। तो पाँच साल में करोड़ों रुपया किसानों का पड़ा हुआ, कितने करोड़ रुपया मिल मालिकों पे। ये मिल मालिक कौन है? ये आपके दोस्त हैं, ये भाजपा के दानदाता हैं। हाई कोर्ट ने तीन चार दफ़े कहा कि किसानों के ब्याज पर कुछ सरकार फैसला ले, सरकार ने कोई फैसला नहीं लिया। आज वोट की बात आ रही है तो कह रहे हैं कि हम गन्ने किसानों का समस्या हमारे दिल में, तुम्हारे दिल में तो चार हज़ार करोड़ क्यों बकाया? मैं भी गन्ना किसान हूँ, मेरे पिछले साल का पैसा अभी तक नहीं आया। और पैसे की छोड़ो, हम खाद लेते हैं, बीज लेते हैं, हम बैंक से लोन लेते हैं, सोसाइटी से लोन लेते हैं, तो हमको ब्याज देना होता है। हम ब्याज देंगे और मिल मालिक एक साल हमारे पैसे को यूज करेगा, उसका ब्याज नहीं देगा। तो ये सरकार मिल मालिकों से मिली हुई है, किसानों के खिलाफ है।
कल जो वहां पर नारा लगा वो लगा चौधरी अमित शाह, अमित शाह के नाम के साथ चौधरी जोड़ा गया और जोरदार जो वहाँ जाट नेता सब पहुंचे हुए थे, नारा लगा।
देखिए, ऐसा है, वो जाट नेता नहीं थे, वो भाजपा, जो जाट भाजपा में गुलामी कर रहे हैं, जो अमित शाह जी के साथ कार का काम कर रहे हैं, वही अमित शाह को वो वो चौधरी बना दें, उनको अल्लाह मियाँ बना दें, तो हम उन्हें कहाँ रोक सकते हैं? वो कुछ भी कह सकते हैं। वो कह दें कि अमित शाह देश का सबसे बड़ा नेता है, तो हम कहाँ उनको रोक सकते हैं? वो उनका काम है, उनके कार्यकर्ता उनको कुछ भी पगड़ी बना सकते हैं। पर पश्चिमी UTTAR PRADESH के किसान ने और जाट ने तय कर लिया कि उनकी पगड़ी जयंत चौधरी के सिर पर रहेगी। उनकी पगड़ी जो गठबंधन की सरकार बनेगी लखनऊ में, उसके लिए सजी रखी है।
क्या आपको लगता है लास्ट मौके पे जयंत चौधरी को इनवाइट किया जा रहा है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, तो भयभीत हैं या कोई रिपोर्ट आई जिससे इनको लग रहा है कि सरकार रिपीट नहीं कर सकती या जाट लैंड में इनको नुकसान होगा इसलिए आपको इनवाइट कर रहे हैं?
देखिए, पिछले चुनाव सत्रह में ये सारी सीटें ज़्यादातर जीते थे, तो इनको लग रहा था कि हम अब के भी जीतेंगे, और रिपोर्ट ये आ रही है कि इनके उम्मीदवारों को गांव में घुसने नहीं दिया जा रहा है, उनको दौड़ाया जा रहा है, उनको काले झंडे दिखाए जा रहे हैं, तो ये भयभीत हो गए हैं। और वो लोकदल के साथ हैं, चौधरी चरण सिंह जी का अनुयायी हैं, जयंत चौधरी जी को बड़ा नेता देखना चाहते हैं, वो एक अलग सवाल है। पर वो जो साढ़े सात सौ किसान मरे हैं बॉर्डर पे, जो उनको आतंकवादी कहा गया, उसका बदला है, उस अपमान का बदला ले रहे हैं गांव में कि तुम हमें आतंकवादी बता रहे थे, हम बताएंगे हम आतंकवादी हैं या किसान हैं।
मतलब ये समझा जाए इस बार के चुनाव में जाट लैंड के किंग अगर कोई है तो RLD है।
हाँ हाँ, वो जयंत चौधरी के साथ हैं और सब लोग, किसान यूनियन हो चाहे RLD हो, समाजवादी पार्टी हो, किसान, किसान का मतलब इस वक्त भाजपा भगाओ है। और उसका एक कारण है साहब, मैं जैसा आपसे कह रहा था कि डीजल मनमोहन सिंह थे साठ रुपये लीटर, आज नब्बे रुपये लीटर।
हम्म, हम्म,
खाद का कट्टे में चौधरी चरण सिंह जी ने सतहत्तर अठहत्तर में एक सौ बाईस रुपये यूरिया का रेट था, उन्होंने घटा के सब्सिडी जारी की, पिछहत्तर रुपये किया, डीजल पर सब्सिडी दी।
हम्म,
आपने अब मोदी जी हैं, मोदी जी कितने किसान समर्थक हैं कि यूरिया के कट्टा को पाँच पचास किलो के कट्टा से पाँच किलो खाद निकाल लिया, उसका वजन पैंतालीस किलो कर दिया, रेट नहीं बढ़ाया, पर वो पाँच किलो कहाँ गया?
हम्म,
ना सरकार के खजाने में गया, ना किसान को नुकसान हुआ, वो मिल मालिकों के खजाने में गया। आपने उसी पैसे में 45 किलो खाद दे रहे हैं किसान को। आपने बिजली का रेट UTTAR PRADESH में सौ रुपये था और वादा ये किया था जब चुनाव लड़ा सत्रह का कि हरियाणा में रेट कम है सौ रुपये से, अखिलेश यादव की सरकार में सौ रुपये था, तो हम इसको हरियाणा के बराबर करेंगे, हम इसे पिछहत्तर करेंगे। आपने पिछहत्तर नहीं किया, आपने एक सौ पिछहत्तर कर दिया। तो आपने बिजली का रेट बढ़ाया, आपने डीजल का रेट बढ़ाया, आपने खाद खाद का रेट बढ़ाया, आपने गन्ने का पेमेंट नहीं दिया, गन्ने पे पैसा नहीं बढ़ाया।
अच्छा, आपने अखिलेश यादव
तो नहीं, मैं, मेरा ये कहना है कि आपने फिर 2000 में आय बाय दुगनी कहाँ हुई? मेरा आरोप है कि मोदी जी आपने पिछले आठ साल में किसान की आमदनी आधी कर दी है।
आपने अखिलेश यादव का जिक्र किया तो अखिलेश यादव से रिलेटेड एक सवाल है। कल सबसे ज़्यादा टारगेट बैठक में अखिलेश यादव को किया गया और कहा गया बीजेपी की तरफ से कि जाट नहीं चाहता है कि मुख्यमंत्री के तौर पर या मुख्यमंत्री की कुर्सी पर अखिलेश यादव बैठें, क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर जाट सताए गए हैं तो अखिलेश यादव के कार्यकाल के दौरान सताए गए, इसलिए वो नहीं चाहते कि अखिलेश किसी भी कीमत पर बैठे।
देखिए, अखिलेश यादव एक सिंबॉलिक हैं, समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल एक चौधरी चरण सिंह के वट वृक्ष की डाल हैं दो। ये चौधरी चरण सिंह के सिद्धांतों पर चल रहे हैं। अखिलेश यादव कोई अलग से नई राजनीति कर रहे हैं, वो चौधरी चरण सिंह के सिद्धांतों की बात करते हैं, वो लोहिया के सिद्धांतों की बात करते हैं। जब अखिलेश यादव बैठेंगे तो जयंत चौधरी जो कहेंगे, जो RLD के लोग कहेंगे, हम सब लोग मिलकर फैसले करेंगे और किसानों के पक्ष में फैसले होंगे।
मतलब पीछे से जयंत चौधरी रहेंगे और उन्हीं के फैसले पर अखिलेश यादव आगे चलेंगे।
जयंत चौधरी इस सरकार में किंग मेकर होंगे, ये मैं आपसे आज कह रहा हूँ।
बहुत शुक्रिया। तो साफ तौर पे कहना है कि जयंत चौधरी जो है इस पूरे चुनाव में किंग मेकर होंगे और जाट लैंड की अगर बात करें तो RLD वहां से किंग होगी। कैमरामैन रोहित के साथ रवि सर्राफ, Bharat Samachar, दिल्ली।